आर्पी भारत जेवल खबरें और कुछ नमस्कार मैं गूँ अंजली आर्पी भारत में आपका स्वागत करती हूँ तो चलिए शुरात करते हैं आज की किसी खास खबर से विश्वाधी वासी दिवस के मौके पर जिला अध्यक्ष की नेत्रत्व में कॉंग्रेसी नेता इवं कार्यकरताओं ने बिर्सा चौक इस्थित बिर्सा मुंडा तथा गांधी चौक इस्थित गांधी जी के प्रतिमा पर माल्या पायंट किया सवर परतं सिद्धो कानू पार्क पॉंचे पार्क के मुख्य द्वार पर ताला लटका देख मायू सी के साथ लोटे उसके बाद बिरसा मुंदा तथा गांधी जी के प्रतिमा पर माल्या परण किया साथी प्राकर्तिक जारकंड की संस्कृति वास अभिता की रक्षा करने का संकल्प लिया साथी बुलंद आवास में सुद्धो कानू अमर रहें विश्वादी वासी दिवस जिन्दाबाद के नारे भी लगा है कॉंगरिस जिला अध्यक्ष उदय lakmarni ने कहा कि ये एक एतिहास एक दिन है इसी दिन महात्म गांधी ने भारत शोरो अंदोलन की शिरुबाद की थी इसलिए इस दिन को एक एतिहास एक दिन मना जाता गए जिला अंध्यक्ष उद्य लक्मानी ने नाराजगी साखिर करते हुए कहा कि आज के दिन पार्क खुला रहना चाहिए पूरे जारकंड के अंदर आदिवासी दिवस मनाया जारगाग है सिद्धोकानों की प्रतिमा भी पार्क में लगाई गई है आज के दिन बहुती दुख की बात है आज के दिन बहुत दुख की बात है हम लोग पार्क पहुँचकर बेरंग लोटे वहाँ परमालया पर नहीं कर पाए जिससे हम सभी को काफी दुख पहुँचा पाकुर से मक्सूद आलम के रिपोर्ट आज के दिन हमारे जिनों ने सुतरता सेनानी हमारे सिद्धो कानू बिर्सा मुन्लू ने जिसने ज़ाडखन के लिए अपने प्राण को निशावर किया उसी की याद में आदी दिवस्त हम लोग मनाते हैं और नव अगस्त हमारा एक एतिहासिक दिन है पार्क खुला रहना चाहिए पूरे ज़ाडखन के अंदर आदी वासी दिवस मनाया जा रहा है और सिद्धो कानू की प्रतिमा भी वहीं पे लगाई गई है आज के दिन बड़ी दुख की बात है कि हम लोग जाए गए वहाँ पे लेकिन बैरक लोटे वहाँ पे हम लोग माले पर नहीं कर पाए बहुत दुख की बात है इस चीज को शासंग पर शासंग को देखना चाहिए कि जब आदी वासी दिवस है आज हमारा क्रांती कारिया लोलन का दिन है इस दिन भी हम लोग का आज वहाँ पे क्याना में पार्क बंद करके रखा गया है बहुत शर्मनाक बा बहुत दुख की बात है कि एतियासिक दिन में आज हमोने से दो कानों के उपर मालार प्रंकर नहीं उपाई बहुत दुख की बात है